अगर आप भी Grow App के थुरू मिचुल फंड SIP में इंवेस्ट की हो और किसी मंद का मिचुल फंड SIP इंस्टॉल्मेंट पर नहीं कर पाने की वज़ाद से SIP इंस्टॉल्मेंट किसी मंद के स्किप करना चाहते हो तो कैसी स्किप करोगे पूरे जनकर इस टेप बेश टेप इस वीडियो में देने वाला हो और सांत ही साथ ये भी वटताने वाला हो कि SIP इंस्टॉल्मेंट sıkoking करने कितने चार्जेश गुरोव के दोड़ा ले जाते हैं च्रीजेश बीड को सूल करते हैं स्किप करते हैं। तो गुरूव पे habitual फंड service इसकी बहुत पोलए को स्टान सी.. तो इसके आपको शाओना है, अब जोड़ो пож aircraft को वाले option को select लेता हूं और उसके बाद नीचे में एडिट एसाइपी वाले option क्लिक करना है और उसके बाद यहां पर आपको नीचे में Skip installment को option दिख जाएगा तो अगर आप अपने साइपी इंस्टार्मेंट किसी मांद के सिप करना चाहते हो तो यहां पर आपको Skip क्लिक करना है तो इसकी इंस्टार्मेंट वाले option क्लिक करने के बाद किस मंद का आपका इसाइप होगा यहां पर सो करदेता है तो यहां पर सो करदे रहा है इसके में करना यहां पर क्लिक करने के बाद यहां पर इसके इंस्ट्रॉल्मेंट रिक्वेस्ट के एक से दुदिन बाद ही आपका इसाफी इंस्ट्रॉल्मेंट को क्यांसिल करना चाहते हो तो आपको इसके उपर क्लिक करना है और इसके बाद आपको दुदिन करना है और का इसके आपको है और इसके ऑन्युक्ण करना है और इसके बाद ही आपका इसाफी इंस्टॉल्मेंट स्किप रिक्वेस्ट क्लिक करना है यहाँ पर आपको दो important बाद बाद दू कि SAP skip request के लिए कोई भी charges नहीं ले जाते है grow app को दोरा और एक बार में आप एक ही मंद का SAP installment skip कर सकते हो आपको क्लिए रहो गया हो किस परगार से SAP installment skip कर सकते हो और request cancel भी कर सकते हो तो अगर अभी भी आपको मन में कोई confusion और question है तो comment कीजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो नेक्स की से अब लेकर साथ तो take care